जटाटवी गलज्जलप्रवाह पावितस्थले गलेऽवलम्ब्य लम्बिताम्बुजङ्गतुङ्गमालिकां डमड्डमड्डमड्डमड्।
ओम सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ये Spiritual प्रोडक्ट्स आपको SHIVAAGO डॉट कॉम पे ऑथेंटिक और जेन्युइन मिलेंगे। नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल Gyan-The Treasure पर स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि अनंत चतुर्दशी के दिन आप ऐसा कौन सा उपाय करें जिससे कि आप हमेशा सुखी संपन्न रहें, आपको प्रॉब्लम नहीं हो। देखिए, अनंत चतुर्दशी इस साल, साल 2020 में 1 सितंबर को है। तो इस दिन लोग रक्षा सूत्र अपने हाथों में बांधते हैं। जो जेंट्स होते हैं वो दाएं हाथ में बांधते हैं, जो लेडीज होती हैं वो बाएं हाथ में बांधते हैं। तो हम उपाय आपको बताने जा रहे हैं जिससे कि आप सुखी संपन्न रहें, धन दान की कमी नहीं हो, सुख समृद्धि बनी रहे। अनंत चतुर्दशी पर भगवान विष्णु को आप खीर का भोग लगाएं और इसमें तुलसी के पत्ते जरूर डालें। व्रत आप करें या ना करें, पर यह काम आप जरूर कर सकते हैं। इससे आपकी सारी जो समस्याएं हैं वो दूर हो जाएगी। इस दिन सत्यनारायण और अनंत देव का पूजन किया जाता है। इस दिन कुश से बने अनंत की स्थापना कर इसके आगे कुमकुम, केसर और हल्दी से रंगकर बनाया हुआ कच्चे सूत का 14 गांठों वाला अनंत सूत्र रखा जाता है। हम आपको टोटके और उपाय बताने जा रहे हैं। यदि आप विवादों से मुक्ति चाहते हैं तो सत्यनारायण कलश पर चढ़े 14 जायफल जल में प्रवाहित करें। आपको लगता है कि आप चारों तरफ मुसीबतों से घिरे हुए हैं, तो 14 लौंग लगा लड्डू सत्यनारायण कलश पर चढ़ाकर आप चौराहे पे रख दें। आपके जो प्रॉब्लम्स हैं ऑटोमेटिक धीरे धीरे सॉर्ट आउट हो जाएंगे। धन प्राप्ति के लिए हम आपको बता रहे हैं, अनंत चतुर्दशी के दिन शुद्ध लाल कलावा लगभग सवा हाथ का लीजिए और उस पर गंगाजल छिड़ककर गणेश जी के चरणों का सिंदूर थोड़ा सा लगाकर उनके चरणों में कुछ देर के लिए रख दीजिए। अब ओम श्री गणेशाय नमः, ओम श्री गणेशाय नमः का मंत्र का जाप 108 दफा मन ही मन आप जाप कर लीजिए और जप के बाद श्री गणेश जी की आरती करें और गणेश जी के चरणों में उस लाल कलावा को सीधे हाथ से उठाकर उसमें जप किए गए मंत्र का 7 बार उच्चारण करते हुए गांठ बांध लीजिए। अब इस सिद्ध लाल धागे को गणेश जी का ध्यान करते हुए अपने सीधे हाथ की कलाई या फिर गले में बांध दीजिए और उससे थोड़ा सा टुकड़ा अपनी तिजोरी में रख लीजिए। इस उपाय से अचानक धन आवक में तेजी से वृद्धि हो जाएगी। बुरी नजरों से बचना चाहते हैं, कार्यों में बाधा आ रही है, बार बार बाधाएं आ रही हैं, अन्य कोई बुरी नजर से बचने के लिए अनंत चतुर्दशी के दिन एक नारियल गीला जटा वाला लीजिए और उसे अपने सिर से पैर तक सात बार घुमाकर भगवान गणेश जी के चरणों में तोड़कर रख दीजिए। अब से गणेश चालीसा का एक बार पाठ करने के बाद उस नारियल को किसी बहते हुए जल में आप प्रवाहित कर दीजिए और बिना पीछे मुड़े वापस घर आ जाएं। गणेश जी की कृपा से समस्त बाधाएं धीरे धीरे समाप्त हो जाएंगी। अगर कोई गणेश उत्सव के दस दिनों में गणेश जी से निवेदन करे कि वह आपके इष्ट देव बन जाए और हर रोज सुबह शाम गणेश आरती और गणेश चालीसा का पाठ करे और अनंत चतुर्दशी के दिन गणेश विसर्जन के समय नदी तालाबों में खड़े होकर हाथ में संकल्प ले कि आज मेरे आराध्य देव आप ही होंगे, श्री गणेश भगवान आप मेरे आराध्य देव होंगे, ऐसा बोलकर गणेश जी के चरणों में जल को छोड़ दीजिए। गणेश जी प्रसन्न होकर सदैव आपके रक्षक और सहायक बन जाएंगे और आप ये आजमा कर देख लीजिए। और भी उपाय हम आपको बता दे रहे हैं। यदि आपको health के हिसाब से चाहिए तो अनंत कलश पर चढ़े अंजीर का सेवन करें और गुड लक के लिए अनंत कलश आलता चढ़ाएं। यदि आपका बहुत लोगों से विवाद हो रहा है तो अनंत कलश पर गुड़ का भोग लगाकर आप गाय को खिलाइए। आपको बिजनेस में नुकसान हो रहा है तो अनंत कलश पर बारह दाने राजमा चढ़ाकर जल में प्रवाहित कर दीजिए। यदि आप कोई बिजनेस कर रहे हैं और उसमें आपको सक्सेस नहीं मिल रहा है तो अनंत कलश पर चढ़ी रोली से कलाई पर टीका करें। एजुकेशन में सक्सेस प्राप्त करने के लिए रेड पेन हाथ में लेकर ओम अच्युताय नमः, ओम अच्युताय नमः मंत्र का जाप कीजिए। और बिजनेस में सफलता के लिए अनंत कलश पर चढ़ा दस रुपये का नोट आप गले में रख लीजिए, जरूर सफलता मिलेगी। आप चाहते हैं कि आपका परिवार खुशहाल रहे तो संध्या के समय लाल चंदन कर्पूर से जलाकर घर में धूप करें।
और यदि आप चाहते हैं कि आपका प्यार आपको हासिल हो जाए तो कच्चे सूत को केसर से रंगकर राधे कृष्ण मंदिर में चढ़ाइए। और मैरिड लाइफ में सक्सेस के लिए दोनों कप, मतलब जो कपल है, दंपत्ति, पति पत्नी दोनों, विष्णु मंदिर में लाल रंग का फल चढ़ाएं। तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।